गुड आफ्टरनून, मैं सिम्मी भारद्वाज एक बार फिर हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। तो आज का टॉपिक है हमारा खिलाफत और असहयोग आंदोलन। देखो, खिलाफत और असहयोग आंदोलन की जो पृष्ठभूमि थी, जो बैकग्राउंड था, वो 1919 में अंग्रेजों द्वारा लाए गए एक्ट थे। ठीक है, सबसे पहले रोलेट एक्ट, उसके बाद मार्शल लॉ और थर्ड था हमारा जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग हत्याकांड। इन्होंने जो है इन दो आंदोलन की जो पृष्ठभूमि, जो बैकग्राउंड था, तैयार किया। अब थोड़ा सा बता दूं, रोलेट एक्ट क्या था कि जो सरकार थी वो किसी भी व्यक्ति को, क्रांतिकारी को या किसी आम व्यक्ति को, आम जनता को बिना जानकारी के उठाकर जेल में डाल देती थी। और जो टाइम पीरियड था वो फिक्स नहीं होता, कहीं कहीं पर लिखा गया कि तीन साल के लिए जेल में डाला जाता था, कहीं पे लिखा गया कि अनिश्चित काल के लिए, कि जो टाइम पीरियड वो फिक्स नहीं रहेगा। और साथ में उस व्यक्ति को दलील देने तक का भी अधिकार नहीं था, वो वकील नहीं कर सकता था, वो अपील नहीं कर सकता था और उसे टॉर्चर किया जाता था। तो आने वाले टाइम में या तो व्यक्ति वो आंदोलनों से अलग हो जाता था या फिर वैसे ही वो ख़त्म हो जाता था। उसके बाद अंग्रेज़ों ने क्या किया कि मार्शल लॉ, आर्मी रूल लगा दिया। ठीक है, उसके बाद जलियांवाला बाग में जो हुआ वो सभी उससे अनजान नहीं है। ठीक है, सभी जानते हैं कि कैसे कैसे क्या चीज़ें हुई जलियांवाले बाग में। ठीक है, तो इन सभी ने क्या किया कि इन दो आंदोलनों की जो थी पृष्ठभूमि तैयार कर दी। ठीक है, अब देखते हैं कि खिलाफत आंदोलन था क्या। 1914 से 1918 तक आपको पता है सभी को कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। ठीक है, अब जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हुआ तो हमने मध्यकालीन भारत में भी पढ़े था कि जो कंट्री, जो साम्राज्य, जो क्षेत्र हारता है उसके राजा के साथ जीतने वाला एक अपमानजनक संधि करता है। उस संधि के अनुसार जो उस क्षेत्र का विभाजन कर दिया जाता है, जीतने वाले का अधिकार उस पर हो जाता है। ठीक है, तो देखो क्या हुआ, मैं थोड़ा सा बता दूं, अभी हम प्रथम विश्व युद्ध को डिस्कस नहीं करेंगे लेकिन थोड़ा सा बता देती हूँ। देखो, विश्व युद्ध कब होता है? जब पूरा संसार दो अलग अलग गुटों में, दो अलग अलग खेमों में बट जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे दो गुट बन गए, एक गुट में हम आज के टॉपिक के साथ इनको रिलेट कर रही, सभी कंट्री के नाम नहीं बता रही हूँ, और अमेरिका, ठीक है। और दूसरी तरफ थे हमारे जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और एक था हमारा तुर्की या फिर ऑटोमन साम्राज्य, ठीक है। ये ऑटोमन साम्राज्य कोई एक कंट्री नहीं थी, ये बहुत बड़ा साम्राज्य था, ये मुसलमानों का क्षेत्र था, ठीक है। अब हुआ क्या, देखो प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन की जीत हुई, ठीक है। और हुआ क्या कि ऑटोमन साम्राज्य जो था उसकी हार हुई और यहाँ क्या किया इन्होंने, तुर्की को बांटने का, किसने, ब्रिटेन ने तुर्की को बांटने का, उसके टुकड़े करने का प्लान बनाया, ठीक है। तो अब तुर्की ने क्या किया कि अपने दूतों को अलग-अलग कंट्री में भेजा हेल्प करने के लिए, और वैसे ही एक गुट जो है वो इंडिया में आया और उन्होंने अली जिन्ना से मदद मांगी। तो अली जिन्ना ने कहा कि हम खुद गुलाम हैं, दास्ता की बेड़ियों में जकड़े हैं, हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं। लेकिन उनकी मदद की गांधी जी ने और दो अली ब्रदर थे, उन्होंने उनकी मदद की, ठीक है। अब देखते हैं उन जो हमने, मैंने आपसे कहा कि अली ब्रदर ने जो थी उनकी मदद की, तो हुआ क्या, जिनको हम बोलते हैं अली बंधु या अली ब्रदर, अली बंधु, मौलाना आज़ाद, अजमल खां और मोहानी हसरत, ठीक है। इन्होंने क्या किया कि खिलाफत कमेटी का गठन किया, कमेटी का गठन करा, ठीक है। इंडिया में, ये हम इंडिया की बात कर रहे हैं, पहले हमने विश्व युद्ध की बात की, ब्रिटेन जीत गया और उसने तुर्की को बांटने का जो प्लान, टुकड़े करने का प्लान बनाया, और वहाँ से राजदूत कहाँ आए, इंडिया आए और उन्होंने मदद मांगी अली बंधुओं से, तो उन्होंने मदद के लिए हाँ की। और किया क्या, देखो कि यहाँ पे एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था खिलाफत कमेटी। अब देखो हुआ क्या, जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म किया तो तुर्की में एक बहुत इंपॉर्टेंट पद होता, होता था उस टाइम पे, खलीफा।
ठीक है, खलीफा का पद तुर्की को बांट दिया गया, टुकड़े कर दिए गए और खलीफा के पद को ख़त्म कर दिया गया। तो देखो ये सिर्फ तुर्की के लिए नहीं, पूरे संसार के मुसलमानों के लिए एक सबसे बुरी बुरी खबर थी उस टाइम की, अपमानजनक खबर थी या अपमानजनक संधि थी, क्योंकि सारे भारत के साथ सारे संसार के जो मुसलमान थे वो तुर्की के खलीफा को अपना जो था धार्मिक प्रमुख मानते थे। इसलिए सभी जितने भी मुसलमान थे संसार में, उनके मन में सरकार के प्रति या ब्रिटेन के प्रति, अंग्रेजों के प्रति जो था वो रोष ज़्यादा फैल गया, गुस्सा फैल गया, ठीक है। और अब देखो इंडिया में क्या हो रहा है कि हमने एक खिलाफत कमेटी का गठन किया है, उसमें कौन कौन से हैं, अली बंधु हैं, मौलाना आज़ाद है, अजमल खां हैं और मोहानी, ठीक है। अब इस कमेटी का उद्देश्य क्या था? इस कमेटी का उद्देश्य था, इस कमेटी ने अपनी तीन मांगे रखी। वो क्या क्या थी कि जो इनके धार्मिक स्थल हैं, जितने भी इनके धार्मिक स्थल हैं, उन पर खलीफा को जो है वो पुनर्स्थापित किया जाए, वो फिर से खलीफा के अंडर रखे जाएं, ठीक है। और दूसरा क्या रखा इन्होंने कि जो तुर्की का विभाजन है उसको कैंसिल करके इसको भी जैसे ये पहले था वैसे ही रहने दिया जाए। और तीसरी क्या रखी इन्होंने, इराक, सीरिया, फिलिस्तीन, यहाँ पे कभी भी गैर मुसलमान शासक नहीं होगा, यानी कि यहाँ पे जो भी शासक होगा वो मुसलमान ही होगा। और ये सारी इस इस कमेटी के जो थे वो मांगे थी, मांगे कह लो, उद्देश्य कह लो या फिर लक्ष्य कह लो, ठीक है। अब देखो 1919 में क्या हुआ कि खिलाफत कमेटी का दिल्ली अधिवेशन हुआ और जिसके अध्यक्ष किसको बनाया गया, महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को। अब देखो महात्मा गांधी को यहाँ पे अध्यक्ष बनाया गया तो और कांग्रेस भी थी, तो उसका रवैया क्या था, कांग्रेस जो थी वो यहाँ सहयोग करने के लिए राजी नहीं थी, ठीक है। उनका कहना था ये धार्मिक मुद्दा है, धर्म से संबंधित मुद्दा है और इस पे मुसलमानों को ही काम करना चाहिए, ना कि कांग्रेस को या गांधी को। लेकिन बहुत समझाने के बाद जो थे वो कांग्रेस भी इसके साथ जुड़ गई, ठीक है। अब बात करते हैं हम फरवरी 1920 की। अभी हम 1919 पढ़ रहे थे, 1920 की। देखो इसमें कांग्रेस और खिलाफत कमेटी का एक संयुक्त प्रतिनिधिमंडल यानी कि एक ग्रुप जो था वाइसराय से मिला और उन्होंने मांग की कि तुर्की के प्रति जो ब्रिटेन का रवैया है उसको नरम करे और पंजाब के मुद्दे पर खेद व्यक्त करे, ठीक है। पंजाब का मुद्दा मतलब जो पंजाब हत्याकांड हुआ था, जो रोलेट एक्ट के विरोध में जितने भी जो मार्शल लॉ लगा था उसके लिए वो दुख प्रकट करे, ठीक है। नहीं तो वो क्या करेंगे कि असहयोग आंदोलन जो है वो शुरू कर देंगे, ठीक है। लेकिन सर, सरकार की तरफ से इसका कोई भी बयान नहीं आया, सरकार ने इसकी तरफ कोई भी ध्यान नहीं दिया, ठीक है। और मई 1920 में सेवरीज की संधि हुई, ठीक है, सेवरीज की संधि जिसमें क्या करा गया, तुर्की को विभाजित कर दिया गया, तुर्की का विभाजन यहाँ पर हो गया, तुर्की के टुकड़े कर दिए गए, ठीक है। अब क्या हुआ कि यहाँ पर जून में खिलाफत कमेटी का जो था अहमदाबाद में एक जो था आंदोलन अधि, सॉरी अधिवेशन हुआ। किसका? खिलाफत कमेटी ने एक अधिवेशन किया, कहाँ पे? अहमदाबाद में। और इसमें क्या कहा गया कि अब ब्रिटिश सरकार को किसी प्रकार का सहयोग नहीं करना है, ठीक है। अपील की गई कि जो विदेशी सामान है उसका यूज़ नहीं करना है, ठीक है। और छात्रों से अपील करी गई वो स्कूलों को छोड़ दे, वकीलों से अपील करी गई कि वो कोर्ट जाना छोड़ दें, ठीक है। और उसके बाद सितंबर उन्नीस सौ, सॉरी यहाँ पे अब गांधी जी ने उनको बताया था कि उनकी मांगे नहीं मानी गई तो वो असहयोग आंदोलन शुरू करेंगे। इसलिए क्या हुआ कि 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू कर दिया गया, यानी कि अंग्रेजों को किसी भी प्रकार का सहयोग नहीं करना है, मैन और मनी, यानी कि ना तो उनकी सेना में भर्ती होने के लिए हमने सैनिक देने हैं और ना ही मनी, मनी मीन्स कि हमने टैक्स नहीं देना है। मैंने आपको बताया था कि अंग्रेज़ यहाँ टैक्स देकर व्यापार करने आए थे, लेकिन अब वो हमसे टैक्स लेना जो थे वो शुरू हो गए थे, क्योंकि उन्हें बहुत सी जगहों की दीवानी मिल गई थी और अब अंग्रेज़ जो थे यहाँ की राजनीति में दखल करना शुरू हो गए थे, या, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं कि पूरा भारत जो था वो अंग्रेज़ों के अंडर आ गया था और वो हमसे टैक्स लिया करते थे। तो क्या कहा कि किसी प्रकार का सहयोग नहीं करना है, ठीक है। 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू करने की घोषणा की गई और 1 अगस्त को ही गरम दल के बहुत बड़े लीडर बाल गंगाधर तिलक का यहाँ पे देहांत हो जाता है।
तिलक का देहांत हो जाता है, ठीक है। और इनके नाम पर एक कोष, एक फंड की जो है वो स्थापना की जाती है। उसका नाम क्या था? तिलक स्वराज फंड। और इसमें उस टाइम पे इतना दान दिया गया कि एक करोड़ से भी ज़्यादा जो है धनराशि इस फंड में जमा हो गई। देखो एक करोड़ आज के टाइम में भी बहुत वैल्यू एक करोड़ की, और उस टाइम इस फंड में एक करोड़ रुपए जो थे वो इकट्ठा हो गए और कहा इस पैसे को हम अच्छे कामों में लगाएंगे, ठीक है। अब क्या हुआ कि सितंबर 1920 में एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया। विशेष अधिवेशन, कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया। हमने कांग्रेस पढ़ी है तो उसमें मैंने आपको पढ़ाया था कि हर साल जो है कांग्रेस के अधिवेशन होते थे और साथ में विशेष अधिवेशन भी होते थे। कोई एक विशेष परिस्थिति में अधिवेशन करवाया जाता था, विशेष अधिवेशन। बहुत सारे अधिवेशन थे, उसमें से हमने जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम के लिए वो हमने पढ़े थे। तो 1920 में कलकत्ता में विशेष अधिवेशन जो था हुआ। अब इसमें क्या हुआ, अब इसमें कांग्रेस ने क्या किया, असहयोग, असहयोग आंदोलन शुरू करने की घोषणा की और साथ में जो है वो अपने कार्य की एक लिस्ट बनाई कि हमें क्या करना है, इस आंदोलन को कैसे हमने चलाना है, कैसे पूरे भारत में इस आंदोलन को चलाना है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो आंदोलन था ये भारत का प्रथम, जो जिसको बोलते हैं बहुत बड़ा जन आंदोलन था। इसमें हर एक वर्ग के लोगों ने भाग लिया, चाहे वो स्टूडेंट्स हों, चाहे वो एडवोकेट्स हों, चाहे वो किसान है, चाहे वो शिल्पकार है, चाहे जमींदार है, सभी लोगों ने इकट्ठे होकर इसमें भाग लिया। और इसमें महिलाओं ने पर्दा प्रथा का त्याग कर कर अपने गहनों को तिलक कोष में दान देकर अपने तरीके से भाग लिया, ठीक है। उस टाइम पे देखो महिलाओं की स्थिति अच्छी नहीं थी, लेकिन फिर भी महिलाओं ने इस आंदोलन में भाग लिया। इसलिए बोलते हैं कि ये भारत का प्रथम जन आंदोलन था, सबसे बड़ा जन आंदोलन था, ठीक है। तो देखो अब इन्होंने अपने जो हैं वो कार्य फिक्स किए कि हम कैसे कैसे कार्य करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले सरकारी शिक्षण संस्थानों का का बहिष्कार करो, ठीक है। जो अंग्रेजों द्वारा बनाए गए हैं स्कूल, उनका बहिष्कार करो, उसमें जाना बंद कर दो, ठीक है। अगला इन्होंने क्या बोला, जो न्यायालय हैं ब्रिटिश के कोर्ट जो हैं उनका बहिष्कार करो, बहिष्कार करो। कोर्ट का भी, सरकारी जो ब्रिटिश जो कोर्ट है उनका भी बहिष्कार करो। अब देखो कोर्ट का बहिष्कार करें तो छोटी मोटी लड़ाई झगड़े होते तो उनका निपटारा कैसे करें, तो कांग्रेस ने, गांधी ने कहा जो लड़ाई झगड़े होते हैं वो अपने लेवल पे गांव में ही सुलझा दो, लेकिन कोर्ट तक उन झगड़ों को, उन मुकदमों को लेके मत जाओ, यानी कि अंग्रेजों को किसी भी प्रकार का सहयोग ना करो। थर्ड इन्होंने क्या बोला कि केंद्रीय विधान परिषदों का भी बहिष्कार करो, का बहिष्कार करो, ठीक है। उसके बाद इन्होंने क्या कहा कि विदेशी कपड़ों का बहिष्कार करो। विदेशी जो कपड़े हैं, तो देखो अगर वो विदेशी कपड़ों का बहिष्कार करेंगे तो वो पहनेंगे क्या, तो उन्होंने बोला यहाँ पे खादी का यूज़ करो, खादी का प्रयोग करो, ठीक है। चरखा का तो ऊन बनाओ, ठीक है। तो कहते हैं कि इस टाइम में 1920, 1920 की बात कर रहे हैं, कम से कम 20 से 25 हजार चरखे जो थे वो बांटे गए थे। क्यों? क्योंकि सूत का तो खादी, खादी का प्रयोग करो, अपने कपड़े खुद बनाओ, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया, सरकारी नौकरियां जो हम अंग्रेजों के अधीन नौकरियां करते थे उनका त्याग करो, ठीक है। उसके बाद सरकारी उपाधियां, ठीक है, मैंने आपको बताया था कि अंग्रेज जो थे वो भारतीयों को लालच दिया करते थे, उनको उपाधियां दिया करते थे। जब वो किसी भारतीयों को उपाधि देते थे तो उससे वो सारे गलत काम करवाते थे। जैसे हमने हंटर कमीशन पढ़ा, उसमें आठ व्यक्तियों की एक समिति बनाई गई थी जिसमें तीन व्यक्ति भारतीय थे, लेकिन भारतीय कौन थे? जिनके नाम के आगे उपाधि लगी हुई थी, तो वो ब्रिटेन सॉरी अंग्रेजों का ही पक्ष लेते। तो जिन व्यक्तियों को उपाधियां दी जाती थी वो अंग्रेजों के प्रति वफादार होते थे, अंग्रेजों के चाटुकार होते थे, ठीक है। तो उनकी उपाधियों को भी त्याग दो। साथ में सरकारी कर, हम टैक्स देते थे तो उसका भुगतान मत करो, ठीक है, करों का भुगतान मत करो। उनके उत्सव, सरकारी जो उत्सव होते हैं उनका भी त्याग करो, यानी कि अंग्रेजों को किसी भी प्रकार का सहयोग मत करो, ठीक है। तो उन्होंने एक अपना लिस्ट बनाई कि हमें ये ये काम जो है वो करने हैं असहयोग आंदोलन के दौरान, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो ये रोजमर्रा के काम थे, इन कामों के लिए कांग्रेस ने एक पंद्रह सदस्यों की समिति बना दी, कांग्रेस कार्यकारिणी समिति, ठीक है, जिसमें पंद्रह सदस्य होते थे और वो रोजमर्रा के काम को देखते थे। और गांव-गांव में जो थी वो कांग्रेस समितियां बनाई गई। कांग्रेस समिति जो है वो गांव-गांव में, हर एक गांव में कांग्रेस समिति की स्थापना की गई, ठीक है। अब देखो इस आंदोलन का जो, ये आंदोलन जो चलाए थे खिलाफत या असहयोग आंदोलन, ये समाज के हर एक वर्ग में, वर्ग ने इसमें जो था भाग लिया और इसके साथ इसमें मुसलमानों ने भी बढ़ चढ़कर भाग लिया। और कहते हैं कि इस आंदोलन के दौरान खिलाफत और असहयोग आंदोलन के आंदोलन के दौरान जो एकता हिंदू मुसलमानों में देखी गई थी, वैसी एकता ना तो कभी अतीत में और ना ही कभी भविष्य में देखने को मिली है। उसके बाद ऐसा कोई आंदोलन नहीं था जहाँ पे ऐसी एकता जो वो देखी जाए, ठीक है। अब क्या हुआ कि इस आंदोलन के दौरान बहुत से बच्चों ने स्कूल जाना बंद कर दिया, संस्थानों का बहिष्कार कर दिया। और सबसे ज़्यादा बहिष्कार कहाँ हुआ? पश्चिमी बंगाल में। जो सरकारी स्कूल कॉलेज थे उनका सबसे ज़्यादा बहिष्कार बंगाल में हुआ। और कलकत्ता के स्टूडेंट्स ने एक देशव्यापी हड़ताल का देशव्यापी हड़ताल का आयोजन किया और उन्होंने अपना लक्ष्य क्या रखा कि कॉलेज के जो कॉलेज स्कूलों के जो प्रबंधक हैं उन उनको कहा कि आप सरकार से किसी भी प्रकार का नाता ना रखें, सरकार से जो नाता है उसको तोड़ दिया जाए, ठीक है। और देखो उस टाइम पे जो प्रसिद्ध वकील थे उन्होंने वकालत को छोड़ दिया। तो उनमें से कौन-कौन थे? मोतीलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, आसफ अली, C R Das, C R Das, Rajendra Prasad. उस टाइम के जो थे प्रसिद्ध वकील थे। तो इन्होंने क्या कर दिया कि कोर्ट जाना ही छोड़ दिया, ठीक है। यही तो इन्होंने अपने कार्यों में मेंशन किया था कि स्कूल का बहिष्कार करो, कोर्ट का बहिष्कार करो, उनके कपड़े मत पहनो, ठीक है। तो कहते हैं यहाँ पे विदेशी कपड़ों की जो थी वो होली जलाई गई थी, ठीक है। विदेशी जो कपड़े थे उनकी होली जलाई गई थी, ठीक है। तो देखो इतना सारा बहिष्कार, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इसकी तरफ जरा भी ध्यान नहीं दिया और ये आंदोलन धीरे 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 जोर पकड़ता गया और बंगाल, बिहार, पंजाब, उड़ीसा, असम के बहुत सारे क्षेत्रों में जो था ये आंदोलन फैल गया। अब गांधी ने क्या किया कि अली जो बंधु थे, अली बंधु जो थे उनके साथ मिलकर पूरे भारत का दौरा किया, पूरे देश का दौरा किया और स्थानीय जो स्तर पर हमारे क्रांतिकारी थे, जो लीडर थे, उनके साथ विचार विमर्श इन्होंने किया, ठीक है। अब हुआ क्या कि जुलाई 1921 में इन अली बंधुओं ने घोषणा की कि मुसलमानों का सेना में रहना धर्म के खिलाफ है, इसलिए सभी जो मुसलमान हैं उन्हें अपने पद से इस्तीफा, त्याग पत्र दे देना चाहिए। और उसके इस भाषण के कारण उन दोनों को जो था वो जेल में डाल दिया। और 4 अक्टूबर को देखो, इन्होंने जुलाई में घोषणा की थी और इनको सितंबर में जो था वो जेल में डाल दिया था। और अक्टूबर ने, अक्टूबर में गांधी ने इनके बयानों की पुष्टि की और कहा कि अब ब्रिटिश को किसी भी प्रकार का सहयोग ना दिया जाए। और अब आंदोलन जो था वो धीरे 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 अहिंसक रूप लेने लग गया, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ यहाँ और बता दूं, 1920 में हमारे बड़े लीडर ने जो थी वो कांग्रेस छोड़ दी थी। उनमें कौन-कौन से थे? मदन मोहन मालवीय, एनी बेसेंट, ठीक है, और हमारे कौन थे? बीसी खरपड़े, ठीक है। अब देखो इन लोगों का कांग्रेस छोड़ने का क्या कारण था। तो देखो गांधी ने जो आंदोलन चलाया था वो संवैधानिक और न्यायपूर्ण तरीके से, साथ में उसमें हिंसा नहीं हो, होनी चाहिए और वो उसके पक्षधर नहीं थे, इसलिए उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी। और अब देखो जो हमारा ये आंदोलन है, असहयोग आंदोलन है, वो धीरे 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 अहिंसक होता जा रहा था, यानी कि उसमें हिंसा जो थी वो बढ़ती ही जा रही थी, ठीक है। अब 1 फरवरी 1922 को गांधी ने घोषणा की कि जो हमारे राजनीतिक कैदी हैं उनको रिहा करा जाए और स्वतंत्रता को बहाल करा जाए, और साथ में जो खलीफा का जो मुद्दा है उसको भी हल किया जाए, और उसी के साथ जो है हम सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करेंगे। अगर सरकार जो है इन मांगों को नहीं मानती है तो हम सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो शुरू करेंगे। और ये कहाँ से शुरू होगा? सूरत के बारदोली से, ठीक है, सूरत के बारदोली से इस आंदोलन को शुरू करना था कांग्रेस ने, ठीक है। अब देखो, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करना था गांधी ने, और मैंने कहा कि गांव में जो थी वो समितियां बनाई थी, जैसे हमारी रोज़मर्रा के काम को करने के लिए पंद्रह सदस्यों की एक कांग्रेस कार्यकारिणी समिति बनाई गई थी, वैसे गांव-गांव में भी कांग्रेस समितियां बनाई गई थी। और गांधी ने उन समितियों को कहा कि अगर लोग तैयार हैं तो सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया जाए, ठीक है। अब इस आंदोलन को शुरू करने की जोरों शोरों से तैयारी चल रही है, लेकिन उससे पहले ही क्या हुआ, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को एक छोटी सी घटना ने सब कुछ बदल के रख दिया। और ये घटना इतनी महत्वपूर्ण थी कि जिस गांव में हुई उस गांव का नाम जो है इतिहास के पन्नों पर अंकित हो गया। और इस घटना के कारण ही जो महात्मा गांधी का सविनय अवज्ञा आंदोलन था वो छः सालों के लिए स्थगित हो गया। तो देखते हैं ये घटना थी क्या। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस, इस घटना को बोलते हैं चौरा चौरी की घटना, या कहीं पे चौरी चौरा भी लिखा है, या एक ही है। ये कहाँ है? यूपी के गोरखपुर जिले में जगह का नाम है। कहाँ? यूपी के गोरखपुर जिले में एक जगह का नाम है चौरा चौरी। हुआ क्या कि यहाँ पे जो प्रदर्शनकारी हैं वो अब उन्नीस सौ उन्नीस में अंग्रेजों ने क्या किया था कि कर जो थे वो बढ़ा दिए थे, टैक्स जो थे वो बढ़ा दिए थे, और उसके विरोध में प्रदर्शनकारी जो थे जा रहे थे। तो इस जगह में जाकर पुलिस वालों ने उन पे लाठी चार्ज करना शुरू कर दिया और गोलियां चलानी शुरू कर दी। तो जो प्रदर्शनकारी के जो एक जत्था जा रहा था, एक भीड़ जा रही थी, वो गुस्से में आगे बढ़े। कहते कि जब आ, आ, पुलिस ने उन पे गोलियां चलाई तो दो या तीन क्रांतिकारियों की डेथ हो गई थी। तो वो गुस्से में आगे बढ़े कि कितने लोगों को आप मारोगे, और जो पुलिस वाले थे वो वहाँ से अपनी पुलिस चौकी में छुप गए और जो हमारे क्रांतिकारी थे उन्होंने उन पुलिस चौकी में आग लगा दी। और जिन्होंने क्रांति, सो पुलिस वालों ने बाहर भागने का, जान बचाने की जो प्रयास किया तो क्रांतिकारियों ने उनको पकड़कर फिर उसी आग में डाल दिया। और इसमें बाईस पुलिसकर्मी जो थे, बाईस पुलिस वाले जलकर मर गए थे। और इस घटना से गांधी जी बहुत दुखी हुए। क्यों? क्योंकि उन्होंने पहले ही कहा था कि जो हमारा आंदोलन है वो संवैधानिक और न्यायपूर्ण तरीके से होना चाहिए, उसमें हिंसा नहीं होनी चाहिए, ये आंदोलन हिंसात्मक नहीं होना चाहिए। और उन्होंने ये आंदोलन जो था बंद कर दिया। देखो, आंदोलन बंद पाँच फरवरी को नहीं हुआ था, आंदोलन बंद हुआ था बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को, ठीक है।
अब देखो, जब इस आंदोलन को बंद किया तो बहुत जो यंग लीडर थे वो गांधी के खिलाफ हो गए और अब फिर से कांग्रेस जो है वो दो विचारधाराओं में बट जाएगी। सूरत की तरह वैसे ही उसके टुकड़े नहीं होंगे, लेकिन वो विचारधारा उनकी अलग अलग हो जाएगी। एक हो जाएगा प्रगतिशील और एक जो परंपरागत पहले जैसे कि हमें संवैधानिक तरीके से ही जो अपनी समस्याओं का हल चाहिए, तो फिर से कांग्रेस जो है वो दो दलों में बट जाएगी और उसका जो प्रगतिशील जो दल बनेगा उसका नाम होगा स्वराज दल। तो हमने आज पढ़ा खिलाफत और असहयोग आंदोलन, और इन दोनों आंदोलनों में हिंदू मुसलमान एकता देखने को मिलती है और इन आंदोलन में सर, समाज के हर एक वर्ग ने जो था वो भाग लिया और चाहे आंदोलन ये सफल ना हुआ हो, लेकिन इसमें हिंदू मुसलमान ने जो एकता का प्रदर्शन किया वो इतिहास में कहीं भी नहीं मिलता है। धन्यवाद।